दोस्तों एक बार फेर पुराने अंदाज में करते हम इस व्लॉग के सुरुआत गुड मॉर्निंग उसुरू यह राइबरेली का उसुरू है और यहां की यह गुड मॉर्निंग है ठंड बहुत ज़्यादा है थोड़ा थोड़ा कोहरा है हम छत पे फूल लेने आये थे उस समय का टाइम में यह छे बज़े रहे है यह देखिए आस्मान का नजारा देखिए बादल कैसे लाल-लाल से लग रहे हैं पतनी मोबाइल में समझ्झ में आ रहे की नहीं सुरू हो गई सुबह की भागदौर देख लीजिए नहा के बस अभी निकले ही है कि दुकान का काम सुरू हो गया कोई था नहीं तो हम ही दुकान में आ गए देखिए सिंगाडे उबाल दी है इनको फ्राई करके आज नास्ते में देंगे यह हमारी च्छत में सिंगाडे सूख रहे हैं अब यह फैलाए नहीं गया है अभी यह बस ताल सिला के च्छत पर डाल दिये जा रहे हैं अब यह बहुत धेर सारे हो जाएंगे इनको क्या किय इनको सुखाने के लिए यह च्छत पर रखा गया है अभी बाईस आप बराबर लाते ही जा रहे हैं बाईस आप जब तक पूरी च्छत भर नहीं देंगे तब तक मानने वाले नहीं है देखिए बरबर के कैसे लाके डाल रहे हैं भाईस आप तो अपने काम में लगे हैं क्रें मिस्री एक कपर ले लिया एक कपड़ा लिया किसका कप्रें यह जो कि मेरा है अच्छा झाली की दो है देखिए दोस्तों वह दाल फ्राइव रहे हूँ है इसा प्राइव कर करके मैं इसकी घर पे बनने के बाद रेड़ी करके आपको नमकीन दिखाऊंगे आप बताइए कैसी बनी से दोस्तों बन गई मेरी होम मेट नमकीन ये देखिए बहुत सिंपल सी है मिसु बहुत जादा नमकीन खाती है इसलिए मैंने घर में भी बना ली है और देखिए में एक्या ड़ाला इसमें थोड़ा सा नमक मिर्चा और चाट मसाला और कुछ नहीं है घर की चीजें देखिए मॉमफली के दाने चने चने की दाल से ओ यह सब घर का ही है तो आप लोग मुझे कमेंड में जरूर बताएगा मेरी नमकीन कैसे बनी है देखो मिसू मेकप की है क्या क्या पी रहे हो मिसू बड़ा हो गया है वो अपने चाए पी लेता है वीडियो मेरा यहीं तक मिलती हूँ आप से अगले वीडियो में रादे रादे दोस्तों